कील पानी में डूब जाती है। पानी का जहाज़ इतना बड़ा होने के बाद भी पानी में नहीं डूबता। कारण ये है कि ये जो जहाज़ जब पानी में उतरता है तो अपने कारण वो जितना भी पानी हटाता है तो जितना पानी हटता है उस पानी का अगर वज़न किया जाए तो वो वज़न जहाज़ के वज़न से ज़्यादा होता है। तो जो वज़न में ज़्यादा है, जो ताकतवर है, जो मज़बूत है तो निश्चित ही वो अपनी जगह पर इतनी आसानी से हटना नहीं चाहेगा। तो वो जहाज़ के ऊपर एक बल लगाता रहता है उस जगह से जहाज़ को हटाने के लिए, जिसे उत्प्लावन बल कहते हैं। इसलिए वो जहाज़ पानी में डूब नहीं पाता है, जबकि वो पानी उस पर जो बल लगाता रहता है, इसके कारण वो पानी पर तैरता रहता है। इसीलिए एक कील कील जितना पानी हटाती है, उससे ज़्यादा वज़न कील का होता है। तो पानी उसको, उस पर उतना बल नहीं लगा पाता और वो कील डूब जाती है। इसीलिए एक कील पानी में डूब जाती है, जबकि एक विशाल जहाज़ वज़न में भी ज़्यादा होने पर, बड़ा आकार में भी बड़ा होने पर वो पानी पर तैरता रहता है और इसी को उत्प्लावन बल कहते हैं। आप लोग किस कक्षा के विद्यार्थी हैं, कमेंट ज़रूर करें और किस तरह का वीडियो देखना चाहते हैं वो भी बताएँ, हम आपको वो वीडियो लेकर आएँगे।